Hello everyone, this is Savita Pathak. हम अपनी क्लास में पद परिचय रीड कर रहे थे। पद परिचय के अंतर्गत संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण आदि का परिचय दिया जाता है। हमने अपनी लास्ट क्लास में संज्ञा का पद परिचय रीड कर लिया था। आज हम अपना सर्वनाम का पद परिचय रीड करेंगे। सबसे पहले सर्वनाम की डेफिनेशन और उसके काइंड्स देखते हैं। फर्स्ट में देखते हैं हम उसकी डेफिनेशन। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। अर्थात जो संज्ञा के स्थान पर जिन शब्दों का प्रयोग होता है उसे हम क्या कहते हैं? सर्वनाम। यह वाक्य में संज्ञा शब्द के पुनरावृत्ति से बचाते हैं, अर्थात बार बार शब्दों की आवृत्ति ना हो इससे हमें बचाते हैं। सर्वनाम के भेद, सर्वनाम के छह भेद होते हैं। फर्स्ट है पुरुषवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम किसे कहते हैं? ये देखिए, बोलने वाले, सुनने वाले या किसी अन्य व्यक्ति के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, मेरी, आप, तुम्हारा, उसे आदि। पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं, यानी कि वक्ता, श्रोता और किसी अन्य के लिए जिन सर्वनामों का प्रयोग होता है वो किसमें आता है? पुरुषवाचक सर्वनाम में। अब ये तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुष, मध्यम पुरुष व अन्य पुरुष। नेक्स्ट हमारा निश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं और घटना व्यापार का निश्चित बोध हो, अर्थात निश्चित स्थिति का बोध होता है, वहाँ पर निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे यह अच्छा है, यह अच्छा है, यहाँ पर यह क्या है? निश्चयवाचक सर्वनाम, अर्थात निश्चित स्थिति का बोध हो रहा है। नेक्स्ट हमारा अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम से किसी निश्चित पदार्थ अथवा व्यक्ति या घटना आदि का ज्ञान नहीं होता है उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे कोई, किसी, कुछ आदि। एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे हम बोले कि दरवाजे पर कोई आया है, अब कौन आया है ये पूरी क्लियर स्थिति नहीं होती है, यानी कि पता नहीं चल रहा, तो यहाँ पे कौन सा हो गया? अनिश्चयवाचक सर्वनाम हुआ। नेक्स्ट हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। संबंधवाचक सर्वनाम वे हैं जो किसी उपवाक्य में प्रयुक्त संज्ञा या सर्वनाम का अन्य संज्ञा या सर्वनाम के साथ संबंध प्रकट करते हैं। जैसे जैसा करोगे वैसा भरोगे, यानी कि जैसा का संबंध किससे प्रकट हुआ? शब्दों के साथ, वैसा के साथ, वह जैसा और वैसा, यहाँ पर क्या हो गए? संबंधवाचक सर्वनाम। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक सर्वनाम। प्रश्नवाचक सर्वनाम जिन सर्वनाम से किसी व्यक्ति, प्राणी, वस्तु आदि के संबंध में प्रश्न का बोध हो, उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। व्यक्ति या प्राणी के संबंध में प्रश्न करते समय कौन, किसे, किसने का प्रयोग किया जाता है और जब हम वस्तु या क्रिया व्यापार के संबंध में प्रश्न करते हैं तो क्या, कब का प्रयोग किया जाता है। एंड लास्ट है हमारा निजवाचक सर्वनाम। निजवाचक, निज यानी कि स्वयं अपना निजवाचक सर्वनाम वे हैं जिनका प्रयोग बोलने वाला द्वारा स्वयं अपने लिए किया जाता है, जैसे इसे स्वयं, खुद, हम, हमारा आदि। यह पुस्तक मेरी है, यह कार्य मैं स्वयं कर लूँगा। तो ये चीज़ क्या है, निजवाचक सर्वनाम में आती है। सर्वनाम का पद परिचय में निम्नलिखित पांच बातें बताना आवश्यक होती है। जिस प्रकार से हमने संज्ञा का पद परिचय दिया था और उसमें हमने जो पांच बातें मुख्य रूप से बताई जाती है, उसी प्रकार से सर्वनाम का पद परिचय में भी पांच बातें बताना आवश्यक होता है। फर्स्ट हमारा सर्वनाम के भेद कि पहचानना है शब्द को कि सर्वनाम के कौन से भेद के अंतर्गत आता है। अब छह भेद होते हैं हमारे, जिसका कि हमने ये पूरी डेफिनेशन रीड कर ली है, तो उनमें से हमें ये बताना होता है कि इसमें से छः में से ये हमारा कौन सा सर्वनाम का भेद है। सेकंड हमारा लिंग बताना होता है कि पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग। नेक्स्ट वचन बताना हमें कि एक वचन है या बहुवचन। नेक्स्ट कारक बताना हमें कि कारक का कौन सा भेद है। कारक के आठ भेद होते हैं, उनमें से बताना होता है कि कारक का यह कौन सा भेद है। अब वाक्य के अन्य शब्दों से उसका क्या संबंध है, ये चीज़ हमें बतानी होती है सर्वनाम शब्दों का पद परिचय देते समय। एग्जाम्पल से हम समझेंगे, वह कौन थी जिसे तुम कल पढ़ा रहे थे। अब यहाँ पे हम सर्वनाम शब्दों का पद परिचय देंगे। फर्स्ट लेंगे हम वह। वह क्या है, कौन से सर्वनाम के अंतर्गत आता है? यह आता है पुरुषवाचक सर्वनाम में। ठीक, पुरुषवाचक सर्वनाम हो गया। अब यह स्त्रीलिंग है या पुल्लिंग, तो कौन सा भेद हुआ हमारा? वह कौन थी, थी देखिए वह कौन थी, वह के थी, वह के साथ थी का संबंध हो रहा है, यानी कि वह क्या हो गया, स्त्रीलिंग। वचन एक वचन है या बहुवचन? एक वचन। कारक हमारा कौन सा हो गया, ये कर्ता कारक। थी क्रिया का क्या हो गया है, ये कर्ता। इसी प्रकार से जिसे देखेंगे, जिसे का संबंध क्या है, जिसे कौन सा का सर्वनाम हो गया, ये हमारा संबंधवाचक सर्वनाम। ए पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग? पुल्लिंग। वचन क्या हो गया हमारा, एक वचन। कार, इसमें कारक कौन सा हो गया हमारा, कर्म कारक। पढ़ा रहे थे क्रिया का कार्य, कार्य क्या हो रहा है इसमें, पढ़ाने का किसके द्वारा? जिसे, यानी कि पढ़ाने का कार्य किया जा रहा है, यानी कि क्या हो गया? पढ़ा रहे क्रिया का कार्य। नेक्स्ट हमारा तुम तुम किसमें आएगा? कौन से सर्वनाम के भेद के अंदर आएगा? मैं, तुम, उसे किसमें आता है? पुरुषवाचक सर्वनाम में। पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग? पुल्लिंग। वचन कौन सा हो गया? एक वचन या बहुवचन? एक वचन। कारक कौन सा हो गया इसमें? कर्ता कारक। और क्रिया का क्या हो गया ये? कर्ता। अर्थात क्रिया कौन क्या की जा रही है? पढ़ाने की। किसके द्वारा की जा रही है? तुम, यानी कि तुम कल पढ़ा रहे थे, तो यानी कि क्रिया का कर्ता, पढ़ा रहे क्रिया का कर्ता। इस तरीके से जो जिस तरीके से हमने संज्ञा शब्दों का पद परिचय दिया था, उसी प्रकार से हम ये सर्वनाम शब्दों का परिचय दिया जाता है।